नमस्कार, मैं चंद्र प्रकाश शर्मा आपका स्वागत करता हूं project commonsense में। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक करें। ध्यान रखें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक करें। और इसके साथ साथ अगर आपको हमारे पुराने वीडियो देखनी है तो ज़्यादा से ज़्यादा पुराने वीडियो देखें, हमारे प्लेलिस्ट में जाएं, वहाँ पर आपको ग्रामीण अर्थव्यवस्था के 40 वीडियो मिलेंगे लगभग, तो उन्हें आप देख सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है कि ग्रामीण अर्थव्यवस्था में हमने जितनी भी चीज़ें पढ़ी हैं तो उन सभी चीज़ों के संक्षिप्त नामों से, जितने भी टॉपिक थे उनके संक्षिप्त नामों से जो एब्रीविएशन होते हैं उनसे प्रश्न पूछ लिए जाते हैं, वो शॉर्ट फॉर्म में नाम दे देते हैं और फिर उसकी फुल फॉर्म को आपको बताना होता है। तो ऐसे प्रश्न हर परीक्षा में एक या दो रहते ही हैं और यहाँ पर भी इस ऐसे प्रश्न रहने की संभावना है। और आपने देखा होगा आपका जो कंप्यूटर वाला पोर्शन है उसमें तो ऐसे प्रश्न रहते ही हैं, तो ग्रामीण अर्थव्यवस्था वाले पोर्शन में भी ऐसे प्रश्न रहेंगे, इसलिए ये टॉपिक आपके लिए बहुत ज़रूरी टॉपिक है, ध्यान रखें। तो यहाँ पर प्रमुख प्रमुख शब्दों को मैं आपको बता रहा हूँ। ए ए वाई, ए वाई का मतलब होता है अंत्योदय अन्न योजना। आप जानते होंगे ए वाई का मतलब क्या है, ए अंत्योदय अन्न योजना। A C A B C, A C A B C मतलब agri clinics and agri business centre. ये महत्वपूर्ण प्रश्न है आपके लिए, एग्री क्लिनिक्स एवं एंड एग्री बिजनेस सेंटर्स। इसी तरह से फिर आप आएंगे अगला ए आई आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन, और इसके बाद है अगला A I B P. A I B P मतलब एसिलरेटेड इरिगेशन बेनिफिट प्रोग्राम, त्वरित सिंचाई लाभ कार्यक्रम जिसे हम बोलते हैं हिंदी में। इसके बाद आता है आपका A I T I, A I T I artificial insemination training institute, और इसके बाद है A K I S agriculture knowledge information system. ध्यान रखें यहाँ पर काफ़ी शब्द हैं, तो मैंने जो प्रमुख प्रमुख जो संक्षिप्त शब्द हैं उनको आपको बताया है और वही मैंने टिक किए हैं इधर की साइड रेड कलर में। तो इसके बाद फिर आता है आपका A M I agriculture marketing infrastructure. इसके बाद आता है A P L, A P L above poverty line, एक बी पी एल भी होता है बिलो पॉवर्टी लाइन, मतलब गरीबी रेखा से नीचे, और ए पी एल मतलब गरीबी रेखा से ऊपर। इसके बाद आता है ए पी एम सी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये पूछे जाने के पूरे पूरे चांसेज हैं। तो ए पी एम सी का मतलब होता है agriculture produce market committee, A P M C act के बारे में आप पढ़ा था। इसके बाद आता है Arya, A R Y A, attracting rural youth in agriculture. तो आर्या इसको ध्यान में रखें, एक महत्वपूर्ण प्रश्न है आर्या। और इसके बाद आता है A T I F, agritech infrastructure fund. फिर आता है आत्मा, ये आत्मा जो क्वेश्चन है वो महत्वपूर्ण है, agriculture technology management agency, agriculture technology management agency. इसके बाद फिर आता है B G R E I, bringing green revolution to eastern India.
पूर्वी भारत में हरित क्रांति। इसके बाद आता है बीपीएल, जो मैंने आपको अभी बता दिया, बिलो पॉवर्टी लाइन। इसके बाद आता है सीएसीपी, ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, commission for agriculture cost and prices, मतलब कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, वही आयोग जो न्यूनतम समर्थन मूल्य की सिफारिश करता है। इसके बाद आता है CAP cover, CAP cover and plinth. एक आता है कजरी, कजरी मतलब central arid zone research institute. ये इंस्टीट्यूट कहाँ पर है, ये सारी चीज़ें आपने देखी होंगी। तो Kajri central arid research, arid zone research institute. इसके बाद आता है आपका CCI cotton corporation of India. इसके बाद आता है CCIS comprehensive crop insurance scheme. तो ये हुई। इसके बाद और भी हैं बहुत सारी। इसके बाद आता है CCSAMN climate change and sustainable agriculture modelling and networking. इसके बाद आता है CDM clean development mechanism, ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये आपका मैं आप बता दूं कि पर्यावरण से संबंधित प्रश्न है, क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म। लेकिन इसमें वानिकी आदि का भी महत्वपूर्ण रोल है, वानिकी आदि की जाती है, इसलिए इसको यहाँ पर रखा गया है। इसके बाद आता है C G A I R consultative group on international agriculture research. फिर इसके बाद आप आएंगे C P C B, C P C B मतलब सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड। तो ये भी आपके लिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, जीएस में भी ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, अन्य परीक्षाओं में भी ये पूछे जाते हैं। इसके बाद आता है सीपीआई कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ये भी आपने पढ़ा है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके बाद आता है C S C B, C S C B central seed certification board, केंद्रीय बीज प्रमाणन बोर्ड जिसे हम बोलते हैं। इसके बाद आता है C W C central warehousing corporation, central warehousing corporation. इसके बाद आता है D A A P district agriculture action plan. इसके बाद आता है D A C and F W department of agriculture corporation and farmers welfare, ये एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ध्यान रखें। इसी तरह से D A D F department of animal husbandry dairying and fisheries, तो ये ध्यान में रखें। इसके बाद आप आएंगे D A R E DARE department of agriculture research and education. इसके बाद आता है D D A, D D A मतलब दोहा डेवलपमेंट एजेंसा में, ए, दोहा डेवलपमेंट एजेंडा। मैं आपको बता दूं कि जो W two, W T O है, मतलब जो विश्व का जो व्यापार संगठन है, विश्व व्यापार संगठन, उसके अंतर्गत ये दोहा दौर की वार्ता है और दोहा दौर की वार्ता के अंतर्गत कृषि भी एक महत्वपूर्ण मुद्दा रहा है, तो इसको भी आप ध्यान में रखें। इसके बाद आता है D F P D department of food and public distribution, आपने सार्वजनिक वितरण प्रणाली पढ़ी होगी, उसके अंतर्गत है ये।
अगला आता है D I P district irrigation plan, तो जिला सिंचाई कार्यक्रम के, जिला सिंचाई योजना के अंतर्गत। फिर आता है D S S detailed soil survey. ध्यान रखें जो रेड कलर है मैं उन रेड कलर के सामने वाले ही शब्दों को आपको बता रहा हूँ सिर्फ, और वही महत्वपूर्ण है आपके लिए। इसी तरह से D V C Damodar valley corporation. इसके बाद आता है E C I S, E C I S experimental crop insurance scheme, मतलब प्रायोगिक फसल बीमा योजना। इसी तरह से आता है आपका F A O. F A O आपने देखा होगा रोम में जो संस्थान है, फूड एंड agriculture ऑर्गेनाइजेशन। इसी तरह से एफ सी आई जो भारत का है, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। इसी तरह से आप देखेंगे अगला अगला जो टर्म है F D I, foreign direct investment, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। इसी तरह से आप देखेंगे F I field invest investigator. इसी तरह से एफ आई जी मतलब फार्मर्स इनटू इंटरेस्ट ग्रुप। इसी तरह से एक और देखेंगे F I I S farm income insurance scheme. इसी तरह से एक और है फर्स्ट, तो फर्स्ट का मतलब है farmer innovation resources science and technology, तो इसको भी आप जरूर ध्यान रखें। इसके बाद आता है F Q C L fertiliser quality control laboratory. इसके बाद आता है एफ आर पी, तो ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, फेयर एंड रिम्यूनरेटिव प्राइस। तो आपने जो न्यूनतम समर्थन मूल्य पढ़ा होगा वहाँ पर गन्ना, कपास आदि के संबंध में एफ आर पी के बारे में जाना होगा। इस इसी तरह से आता है F T A. F T A मतलब फ्री ट्रेड ट्रेड एग्रीमेंट, मुक्त व्यापार समझौता जिसे हम बोलते हैं, तो ये भी किसी क्षेत्र से किसी ना किसी तरह से रिलेटेड है। G V Y, G V Y मतलब ग्रामीण भंडारण योजना। इसी तरह से आता है G C E S general crop estimation survey. इसके बाद आता है जी आई ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, जो कि मैंने आपको टॉपिक बताया था पूरा। इसके बाद आता है G M O genetically modified organism. इसके बाद आता है जी एन पी, तो जी डी पी और जी एन पी आप जानते होंगे। जी एन पी मतलब ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट और जी डी पी मतलब ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट। इसके बाद आता है H M N E H horticulture mission for north east and Himalayan state. इसके बाद आता है I A S R I Indian agriculture statistics research institute. इसके बाद एक महत्वपूर्ण आता है आई ए वाई मतलब इंदिरा आवास योजना। एक आता है इप्सा। इप्सा का मतलब इप्सा एक संगठन है, मैं आपको बता दूं, और इसके अंतर्गत जो देश आते हैं वो India, Brazil and South Africa. ये जो संगठन है वो मेनली विकासशील देशों के हितों को ध्यान में रखकर बनाया गया है। तीनों ही देश विकासशील हैं। इसके साथ साथ आप देखेंगे आई सी ए आर, ये भी एक महत्वपूर्ण टर्म है, Indian council of agriculture research. इसके बाद आप देखेंगे I D D P intensive dairy development programme. इसके बाद आप अगला देखेंगे I F A D International Fund for Agriculture Development. इसी तरह से आप अगला देखेंगे I F O A M International Federation of Organic Agriculture Movement. इसी तरह से अगला है I F S Integrated Farming System. और इसी तरह से एक और है कि I I N R G Indian Institute of Natural Resins and Gums. इसके बाद है आई I P मतलब इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन, जिसे हम औद्योगिक उत्पादन सूचकांक के नाम से भी जानते हैं। इसके बाद है I M D Indian Meteorological Department. और फिर आता है I N D C Intended Nationally Determined Contribution. इसके बाद आता है I N M Integrated Nutrient Management. और फिर आता है I P C C, जो कि एक महत्वपूर्ण है जी एस की दृष्टि से भी, पर्यावरण की दृष्टि से, Intergovernmental Panel on Climate Change. इसके बाद आता है I P M Integrated Pest Management. और इसके बाद आता है I S O P O M, तो इसे जरूर ध्यान रखें, Integrated Scheme of Oil Seeds Oil Palm and Maize. इसके बाद आता है I W G S C International B sorry I W M P Integrated Watershed Management Programme. और इसके बाद आता है J C I Jute Corporation of India. आपने ये सारी चीज़ें पढ़ी हैं, ध्यान रखें, बस इनके एब्रीविएशन जो टर्म है वो आपको जानने हैं ताकि ऐसे प्रश्न आपसे गलती से जो है गलत ना हो जाए आते हुए भी। तो एक बार अगर नज़र आप डाल लेंगे इन पर तो ये प्रश्न आसानी से बन जाएंगे। के सी सी Kisan call centre, K M S kharif marketing season, K V K Krishi Vigyan Kendra. इसी तरह से आप देखेंगे M B I T multi brand retail trading. और साथ ही साथ आप देखेंगे मनरेगा, तो Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act. फिर एम एम I D S देखेंगे Mission for Integrated Development of Horticulture. इसके बाद एम आई एस मतलब मार्केट इंटरवेंशन स्कीम। इसके बाद देखेंगे M N A I S Modified National Agriculture Insurance Scheme. इसी तरह से M N C F C Mahalanobis National Crop Forecast Centre. और इसी तरह से आप देखेंगे ये दो जो टर्म है मिनिस्ट्री को लेकर, M O A and F W Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, जो आपको पता होगा कि कृषि मंत्रालय का नाम कह दिया गया है केंद्र में। और M O E F C C मतलब Ministry of Environment Forest and Climate Change, तो इन्हें जरूर ध्यान में रखें। इसी तरह से एक और है M O F F P I Ministry of Food Processing Industry. इसके बाद आता है M R I N Marketing Research and Information Network. फिर आता है एम आर पी, तो एम आर पी आप जानते ही है मैक्सिमम रिटेल प्राइस। फिर आता है नाबार्ड, ये एक महत्वपूर्ण प्रश्न है और बहुत पूछा जाता है। इसका फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. फिर आता है N A I P National Agriculture Innovation Project. फिर आता है N A I S नेशनल agriculture इंश्योरेंस स्कीम। फिर आता है एन ए एम नाम, नेशनल agriculture मार्केट। तो ध्यान रखें जो नाम है ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके लिए। और इसके साथ साथ जो आता है जो अगला है N A S F national agriculture science fund. इसी तरह से एन बी ए है नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी। और इसके बाद आता है नीचे N C I P national crop insurance programme. फिर आता है N C U, N C U मतलब नीम कोटेड यूरिया। और इसके बाद आता है N D D B national dairy development board. फिर आप देखेंगे एन डी पी मतलब national dairy phase plan phase. फिर एन डी आर एफ मतलब नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फंड। इसके बाद एन डी आर आई आएगा, बहुत महत्वपूर्ण है, नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट। और इसके बाद फिर आप देखेंगे लाइन से ये जो है स्कीम्स हैं मेनली, तो आप इन स्कीम्स पर नज़र डाल सकते हैं। एन एफ डी बी मतलब national fishery development board, N F S A मतलब national food security act, N F S M मतलब नेशनल फूड सिक्योरिटी मिशन, फिर एन एच एम मतलब नेशनल हॉर्टिकल्चर मिशन, फिर एन आई ए एम मतलब national institute of agriculture marketing, N I C national informatics centre और N I C R A national initiative for climate resilient agriculture. इसके बाद N L M national livestock mission. फिर आता है आपका N M A E T national mission on agriculture extension and technology. इसी तरह से आप देखेंगे N M F P national mission on food processing, N M double O P national mission on oil seeds and oil palm, N M P S मतलब national mission for protein supplement. इसके बाद आता है एन एम एस ए मतलब national mission for sustainable agriculture. इसके बाद देखेंगे आप N P B B national programme for bovine breeding. तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और इनमें से जो है एब्रीवेशन जो संक्षिप्त नाम आपसे एक दो तो पूछे ही जाने की पूरी संभावना है। इसी तरह से आप देखेंगे एन पी बी बी डी मतलब national programme for bovine breeding and dairy development. फिर इसके नीचे जो है N P V B D D मतलब national programme for bovine breeding and dairy development. फिर आता है आपका एन पी सी बी बी मतलब national programme for cattle and buffalo breeding. इसके बाद आता है N P D D national programme for dairy development. और इसके बाद आता है N P M non chemical pest management. फिर आता है N P M C R national policy for management of crops residue. फिर आता है आपका N P O F, तो ये एक महत्वपूर्ण है। एन पी ओ एफ मतलब national project on organic farming. फिर आता है N R C P national reserve conservation plan. फिर आता है N R C P V national research centre on plant biotechnology. इसी तरह से आप देखेंगे N R L M national rural livelihood mission. फिर एन एस ए आई मतलब national seed association of India. इसके बाद आप देखेंगे एन एस ए मतलब national seed association of India. फिर आप देखेंगे N S A P national social assistance programme. फिर N S C national seed corporation. और इसके बाद आता है N S R T C national seed research and training centre. और इसके बाद है N S S O, N S S O और ये महत्वपूर्ण है आपके लिए। एन एस एस ओ मतलब नेशनल सैंपल सर्वे ऑफिस। और इसके बाद आता है आपका फिर O and M, sorry O and M नहीं, O F W M on farm water management. और इसके बाद फिर आता है P D S public distribution system, जिसे आप जानते हैं सार्वजनिक वितरण प्रणाली के नाम से जाना जाता है। इसके बाद आता है P S T M post harvest technology and management. इसके बाद आता है पी के वी वाई पैर परंपरागत कृषि विकास योजना। और इसके बाद आता है P M G S Y प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण है। इसके बाद आप देखेंगे पी एम के वाई प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। और इसके बाद आप देखेंगे ट्रिपल पी मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप। और साथ ही साथ इसके बाद देखेंगे आप P R I Panchayati Raj institution. और इसके बाद आप देखेंगे पी टी ए मतलब प्रेफरेंशियल ट्रेड एग्रीमेंट। और इसके बाद आप देखेंगे रेडी मतलब rural entrepreneurship and awareness development योजना। इसके बाद आप देखेंगे R I D F rural infrastructure development fund. इसके बाद देखेंगे आर के वी वाई, तो इसका जो फुल फॉर्म है राष्ट्रीय कृषि विकास योजना। इसके बाद देखेंगे R M S Rabi marketing season. इसके बाद देखेंगे आर एस मतलब रिमोट सेंसिंग, आप जानते होंगे रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी उपग्रह के माध्यम से जो है काफ़ी इसमें कृषि क्षेत्र में भी काफ़ी इससे लाभ लिया जाता है। इसके साथ साथ आर एस टी मतलब रिमोट रिमोट सेंसिंग टेक्नोलॉजी। इसके बाद आप देखेंगे S S C S H C मतलब soil health card, S H G मतलब सेल्फ हेल्प ग्रुप्स और एस एच एम मतलब सॉइल हेल्थ मैनेजमेंट। तो ये देखेंगे। इसके बाद आप आएंगे S S C S S C state seed corporation और फिर आएंगे S S C A state seed certification agencies.
इसके बाद आप आएंगे टीपीडीएस, और ये भी एक महत्वपूर्ण है। तो आपने पहले पीडीएस पढ़ा था, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, और टीपीडीएस का मतलब है टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो ये ध्यान रखें। और इसके बाद है टीआरसी मतलब ट्रांसप्लांटेड राइस कल्टीवेशन। और इसके बाद एक आता है यूएनएफसीसीसी, तो United Nation Framework Convention on Climate Change, तो ये पर्यावरण से संबंधित है और जीएस में ये महत्वपूर्ण है काफ़ी। इसके बाद आप देखेंगे बीपी मतलब विलेज पंचायत, और फिर आप देखेंगे W B C I S weather based crop insurance scheme मतलब मौसम आधारित फसल फसल बीमा योजना। फिर आप देखेंगे W D P S C A मतलब water shed development project and shifting cultivation area. तो ये इस तरह से आपके ये सारे जो हैं कृषि क्षेत्र से संबंधित, ग्रामीण अर्थव्यवस्था से भी संबंधित सारे शब्द हैं जो आपको करने चाहिए। अब इसमें मैं आपको बता दूं कि मैंने आपको सिर्फ एक एक बार सब बता दिया था, तो इसमें आप अपनी सुविधा के अनुसार जो भी सबसे महत्वपूर्ण हैं उनको बहुत अच्छे से तैयार करके जाएं, क्योंकि इसमें से प्रश्न आने की पूरी संभावनाएं हर पेपर में एक या दो, क्योंकि वो संक्षिप्त नाम है, उन्हीं संक्षिप्त नामों को पूछ लेंगे। और ऐसे बहुत से शब्द हैं ग्रामीण अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जो पूछे जा सकते हैं। तो इस टॉपिक को आप ज़रूर तैयार करें और साथ ही साथ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.